राधे राधे आप सभी को। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो यूजीसी नेट का हम previous year paper solve कर रहे थे। दिसंबर 2012 का हमने पिछले क्लास में देखा था और आज इस क्लास में हम देखेंगे june 2013 का सॉल्व पेपर, ठीक, जो कि नेट में आया हुआ है। तो कुल पचहत्तर प्रश्न है इस पेपर में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि सुनीति कुमार चटर्जी के अनुसार पूर्वी हिंदी आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं में किस वर्ग में आती है? विकल्प है कि उदीच्य में, प्रतीच्य में, मध्य देशीय में या प्राच्य में। तो सुनीति कुमार चटर्जी के अनुसार जो पूर्वी हिंदी है वो किसमें आती है? प्राच्य में आती है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और सुनीति कुमार चटर्जी के अनुसार भाषा का वर्गीकरण भी हम यहाँ देख सकते हैं। उदीच्य में उन्होंने रखा है सिंधी को, लहंदा को और पंजाबी को। प्रतीच्य में रखा है गुजराती और राजस्थानी को। मध्य देशीय में पश्चिमी हिंदी को। और देखिए यही पूछा है, प्राच्य में पूर्वी हिंदी, बिहारी, उड़िया, असमिया और बंगाली को, और दक्षिणात्य में मराठी को। तो इन्होंने भाषा का पा, पांच भागों में वर्गीकरण किया है, उदीच्य, प्रतीच्य, मध्यदेशीय, प्राच्य और दक्षिणात्य। तो ये आपको ध्यान देना है क्योंकि जब पूर्वी हिंदी का प्राच्य से पूछा है तो और भी कोई पूछ सकता है इसमें से, तो ये आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए। ठीक, चलिए आगे आते हैं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न है कि डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने वैदिक ध्वनियों की संख्या कितनी मानी है? तो धीरेन्द्र वर्मा ने वैदिक ध्वनियों की संख्या तेरह और अड़तीस व्यंजन, तेरह स्वर और अड़तीस व्यंजन बताए हैं कि कुल वैदिक ध्वनियाँ इक्यावन हैं। इन्होंने बताया है कि कुल वैदिक ध्वनियाँ इक्यावन हैं, जिसमें तेरह स्वर है और अड़तीस व्यंजन है। धीरेन्द्र वर्मा ने अपने ग्रंथ हिंदी भाषा का इतिहास में वैदिक ध्वनियों की मूल संख्या इक्यावन मानी है, जिसमें तेरह स्वर एवं अड़तीस व्यंजन हैं। तीसरा प्रश्न है कि लल्लू जी लाल द्वारा रचित नहीं है, कौन सी रचना लल्लू लाल की नहीं है? सिंहासन बतीसी बिल्कुल है, शकुंतला नाटक ये भी है, प्रेम सागर ये भी है इनका खड़ी बोली में, पर चंद्रावती, चंद्रावती लल्लू लाल की रचना नहीं है।
चंद्रावती किसकी है? सदल मिश्र की है। नासिकेतोपाख्यान का ही पुराना नाम क्या था? चंद्रावती था। ठीक, तो चंद्रावती किसका है? सदल मिश्र की रचना है, लल्लू लाल की नहीं है। अगला प्रश्न है चार नंबर का कि अंगवधु किस कवि की रचना है? तो अंगवधु दादू दयाल की रचना है। किसकी? दादू दयाल की रचना है। ये इनकी रचनाओं का संकलन है और अंगवधु के संकलनकर्ता रज्जब है और हरडेवाड़ी भी दादू दयाल की रचना है। तो ये आपको ध्यान देना है कि दादू दयाल ने केवल दो रचनाएं लिखी हैं, अंगवधु और हरडेवाड़ी। तो अंगवधु का संकलनकर्ता पूछेगा तो रज्जब को बताएंगे और लेखक पूछेगा तो दादू दयाल को बताएंगे। चलिए पांचवें प्रश्न पे आते हैं। पांचवा प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि शिव पूजन सहाय का एकमात्र उपन्यास कौन सा है? देहाती दुनिया, भिखारिणी, मनोरमा, एकाकिनी। तो बिल्कुल देहाती दुनिया है, 1926 में लिखा गया है, आंचलिक उपन्यास है ये। तो देहाती दुनिया किसका उपन्यास है? शिवपूजन सहाय का। और भिखारिणी कौशिक का है, उन्नीस सौ उनतीस में लिखा गया। और मनोरमा है चंडी प्रसाद हृदयेश का उपन्यास। और एकाकिनी, एकाकिनी उपन्यास है श्रीनाथ सिंह का। तो एकाकिनी को आप लोगों को ध्यान देना है, ये आप लोगों के लिए थोड़ा नया होगा, बाकी सब तो पढ़ा हुआ ही है। तो एकाकिनी किसका है? श्रीनाथ सिंह का, मनोरमा हृदयेश का। चलिए छठवें प्रश्न पे आते हैं। छह नंबर में पूछा गया है आपसे कि वक्रोक्ति संप्रदाय के विरोधी आचार्य कौन हैं? तो वक्रोक्ति संप्रदाय के विरोधी आचार्य विश्वनाथ हैं। इन्होंने वक्रोक्ति का विरोध किया था, जबकि वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रतिष्ठापक या प्रवर्तक कुंतक हैं और वक्रोक्ति का सर्वप्रथम शास्त्रीय विवेचन भामह ने किया था। और जबकि आचार्य विश्वनाथ इसके विरोधी हैं। विश्वनाथ मुख्यतः रसवादी आचार्य हैं। तो ये ध्यान देना है कि वक्रोक्ति के प्रतिष्ठापक कुंतक हैं, कुंतक हैं। वक्रोक्ति का सर्वप्रथम शास्त्रीय विवेचन भामह ने किया था और आचार्य विश्वनाथ वक्रोक्ति के विरोधी हैं। ये मुख्यतः रसवादी आचार्य हैं। तो वक्रोक्ति के सर्वप्रथम शास्त्रीय विवेचन भामह ने किया था, इस बात पे भी आपको ध्यान देना है। अगले प्रश्न पे आते हैं सात नंबर।
सात नंबर में पूछा गया है कि किस आचार्य ने भावातिरेक को अनिष्टकार माना है? क्या है कि किस आचार्य ने भावातिरेक को अनिष्टकार माना है? अरस्तु, लोंजाइनस, प्लेटो, रिचर्ड्स। तो प्लेटो ने प्लेटो ने भावातिरेक को अनिष्टकार माना है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। प्लेटो ने प्रत्ययवाद एवं आदर्शवाद का प्रवर्तन किया। प्लेटो ने साहित्य में भाव के अतिरेक को अनिष्टकार माना है और वे साहित्यकार के निष्कासन पर बल देते हैं। तो भावातिरेक को अनिष्टकार या आ, किसने माना है? तो प्लेटो ने माना है। आठ नंबर का प्रश्न है कि पश्चिम के आचार्यों में किसने भाव दमन को अनिष्टकार माना है? भाव दमन को अनिष्टकार किसने माना है? तो अरस्तु ने माना है। ठीक, प्लेटो ने भावातिरेक को अनिष्टकार माना है। ये ध्यान देना है कि भावातिरेक को अनिष्टकार प्लेटो ने माना है और भाव दमन को अनिष्टकार अरस्तु ने माना है। अरस्तु ने त्रासदी एवं विवेचन के सिद्धांत का प्रवर्तन किया है। इनके अनुसार साहित्य में भाव का दमन बड़ा घातक होता है। नौ नंबर का प्रश्न है कि अलंकार संप्रदाय के संस्थापक आचार्य कौन हैं? तो अलंकार संप्रदाय के संस्थापक भामह हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। दिया है कि अलंकार संप्रदाय के संस्थापक भामह हैं। इन्होंने दो शब्दालंकार तथा छत्तीस अर्थालंकार अर्थात कुल अड़तीस अलंकारों का वर्णन किया है। कितने अलंकारों का? अड़तीस अलंकारों का वर्णन भामह ने किया है और वक्रोक्ति को यह अलंकार का मूल या राजा मानते हैं। भामह जो है वो वक्रोक्ति को अलंकार का मूल मानते हैं और काव्य अलंकार भामह का प्रसिद्ध ग्रंथ है। दस नंबर में पूछा गया है कि कारयित्री और भावयित्री प्रतिभा का विभाजन किस आचार्य ने किया है? तो कारयित्री और भावयित्री प्रतिभा का विभाजन राजशेखर ने किया है। किसने? राजशेखर ने। काव्य हेतु तीन माने गए हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास।
राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, कारित्री तथा भावित्री। कारयित्री प्रतिभा कवि में तथा भावयित्री प्रतिभा सहृदय में होती है। ठीक, तो ये ध्यान देना है। काव्य हेतु तीन है, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। और राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, कारित्री और भावित्री। कारित्री प्रतिभा कवि में तथा भावित्री प्रतिभा सहृदय में होती है। ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि कर्मठ कठमालिया कहे ज्ञानी ज्ञानविहीन, तुलसी त्रिपथ बिहाय गो राम दुआरे दीन। इस पंक्ति में त्रिपथ का अर्थ क्या है? ये तुलसीदास की पंक्ति है। तो त्रिपथ का अर्थ, इसमें तीन पथ क्या क्या है? कर्म मार्ग है, ज्ञान मार्ग है और उपासना मार्ग है। कर्म, ज्ञान और उपासना यही क्या है? त्रिपथ हैं। ठीक, अगला है बारह नंबर का कि ढलमल ढलमल चंचल अंतल झलमल झलमल तारा, पंक्ति में मुख्यतः किसका वर्णन किया गया है? नदी की धारा का, नीले आकाश का, चांदनी रात का या साड़ी के आंचल का? तो ढलमल ढलमल चंचल अंतल झलमल झलमल तारा में नदी की धारा का वर्णन किया गया है। इस पंक्ति में पानी में पड़ते हुए तारे की स्थिति या गति को अभिव्यंजित किया गया है, अतः नदी की धारा का वर्णन है। तेरह नंबर में एक पंक्ति पूछी गई है कि संतन को कहाँ सिकरी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम। ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति है कुंभन दास की। संतन को कहाँ सिकरी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम, किसकी है? कुंभन दास की ये पंक्ति है। ये अष्टछाप के प्रथम कवि हैं, ये वल्लभाचार्य के शिष्य थे। चलिए चौदह नंबर में भी एक पंक्ति दी गई है, बहुत अच्छी है। पंक्ति है कि बहु बीती थोरी रही सो बीती जाए, हित ध्रुव बेगी बिचारी के बसे वृंदावन आए। तो यहाँ पे तो नाम दे दिया है लेखक का पंक्ति में, हित ध्रुव। हित ध्रुव है तो किसकी पंक्ति है? ध्रुवदास की है।
ठीक, ध्रुवदास हित हरिवंश के शिष्य स्वप्न में हो गए थे और इनके रचित 40 ग्रंथ माने जाते हैं। कुछ प्रमुख हैं, भक्त नामावली है, सिद्धांत विचार है, ब्रजलीला है, मान लीला है, दान लीला है इत्यादि। और इन्हीं की प्रसिद्ध पंक्ति है कि बहुबीति थोरी रही सो बीती जाए, हित ध्रुव बेगी बिचारी के बसे वृंदावन आए। और ध्रुवदास जो हैं यह रीतिकाल तथा भक्ति काल के कवियों को जोड़ने वाले रस सिद्ध कवि माने जाते हैं। अब आते हैं पंद्रह नंबर में। पंद्रह नंबर में पूछा गया है कि छायावाद के समर्थन में सबसे पहला लेख किसने लिखा? तो छायावाद के समर्थन में सबसे पहला लेख लिखा था मुकुटधर पांडे ने। ठीक, और श्री 1920 में लिखा था जबलपुर से प्रकाशित होने वाली श्री शारदा पत्रिका में हिंदी में छायावाद नामक शीर्षक से लिखा था। और छायावाद शब्द के प्रथम प्रयोग भी मुकुटधर पांडे ने ही किया था। चलिए आगे आते हैं सोलह नंबर पे। सोलह नंबर में है कि संशय की एक रात किसके संशय पे आधारित है? राम, कृष्ण, शंकर, विष्णु। तो संशय की एक रात राम के संशय पे आधारित है। ये उन्नीस सौ बासठ में लिखी गई है रचना और इसके लेखक नरेश मेहता हैं और इसमें युद्ध को लेकर राम के मन में उत्पन्न हुए संशय का वर्णन है। बाद में वह इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि युद्ध सीता के लिए नहीं, प्रजा के लिए हो। ठीक, तो राम के संशय का वर्णन है इसमें। अगला प्रश्न है कि यरे यायावर रहेगा याद, ये यात्रा वृतांत किसका है? तो अज्ञेय जी का है। अज्ञेय ने दो यात्रा वृतांत लिखा है। एक है इनका अरे यायावर रहेगा याद उन्नीस सौ तिरपन में और एक है एक बूंद सहसा उछली 1960 में। दोनों अज्ञेय जी का यात्रा वृतांत है। फिर बेनीपुरी ने लिखा है पैरों में पंख बांध के, फिर लिखा है उड़ते चलो उड़ते चलो, ये भी दोनों यात्रा वृतांत किसका है? बेनीपुरी का है। यशपाल ने लिखा है लोहे की दीवार की दोनों ओर और निर्मल वर्मा ने लिखा है चीड़ों पर चांदनी। चलिए अब आते हैं अट्ठारह नंबर पे। अट्ठारह नंबर में पूछा गया है कि इनमें से कौन सी कृति संस्मरण विधा की नहीं है? पथ के साथी, तो ये तो संस्मरण है भाई महादेवी वर्मा का। हम हशमत, ये भी संस्मरण है कृष्णा सोबती का। लौट आओ धार, ये भी संस्मरण है दूधनाथ सिंह का। पर मित्र संवाद संस्मरण नहीं है।
मित्र संवाद जो है ये रामविलास शर्मा तथा केदारनाथ अग्रवाल के पत्रों का संकलन है। क्या है मित्र संवाद? केदारनाथ अग्रवाल और रामविलास शर्मा के पत्रों का संकलन है। उन्नीस नंबर में पूछा गया है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास में औपनिषदिक कथा का आधार लिया गया है? तो आपको पता ही है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो उपन्यास है अनामदास का पोथा, इसी को औपनिषदिक कथा का आधार लेके लिखा गया है। तो डी क्या है हमारा? बिल्कुल सही ऑप्शन है। बीस नंबर में पूछा गया है कि इनमें से कौन सी रचना पौराणिक कथा पे आधारित नहीं है? पहला दिया है महाप्रस्थान, दूसरा है उर्वशी, तीसरा है कनुप्रिया, चौथा है अमन का राग। तो अमन का राग जो है ये शमशेर बहादुर सिंह की लंबी कविता है और ये पौराणिक कथा पे आधारित नहीं है। बाकी आपका महाप्रस्थान पौराणिक कथा पे है, नरेश मेहता का, उर्वशी भी पौराणिक कथा पे है दिनकर की, और कनुप्रिया भी पौराणिक कथा पे है धर्मवीर भारती की। इक्कीस नंबर में पूछा गया है करमनासा की हार किसका कहानी संग्रह है? तो करमनासा की हार कहानी संग्रह है शिव प्रसाद सिंह की। इन्होंने आर पार की माला, मुर्दा सराय, करमनासा की हार इत्यादि कहानियां लिखी हैं। तो करमनासा की हार कहानी शिव प्रसाद सिंह का है। बाईस नंबर में पूछा गया है कि राम वृक्ष बेनीपुरी का नाटक है। कौन सा नाटक बेनीपुरी का है? कोणार्क, अग्निशिखा, आम्रपाली, अंधा कुआं। तो आम्रपाली नाटक बेनीपुरी का है। बाकी कोणार्क आपका जगदीश चंद्र माथुर का है, अग्निशिखा रामकुमार वर्मा का है, अंधा कुआं लक्ष्मी नारायण लाल का है और आम्रपाली तो बेनीपुरी का है। तेईस नंबर का प्रश्न है कि शारदिया गद्य काव्य कृति के रचनाकार कौन है? एक तो शारदिया नाटक है जगदीश चंद्र माथुर का, लेकिन एक शारदिया गद्य काव्य कृति है, किसकी है? तो दिनेश नंदनी डालमिया ने लिखा है। इनकी और भी गद्य काव्य कृति हैं, जैसे शबनम है, मौक्तिक माल है, शारदिया है, दोपहरिए के फूल हैं, स्पंदन है। ये सब दिनेश नंदनी डालमिया के क्या हैं? गद्य काव्य हैं।
अब आते हैं हम 24 नंबर के प्रश्न पे। 24 नंबर में पूछा गया है कि जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित कहानी नहीं है। फांसी तो फांसी तो बिल्कुल है, पाजेब भी है, नीलम देश की राजकन्या भी है, पर अमर वल्लरी जैनेन्द्र की कहानी नहीं है। अमर वल्लरी कहानी लिखा है अज्ञेय ने। 25 नंबर का प्रश्न है आपसे कि एक प्लेट सैलाब किसकी कहानी है? एक प्लेट सैलाब, तो एक प्लेट सैलाब कहानी है मन्नू भंडारी की। इन्होंने तीन कहानियाँ लिखा है, चार, तीन चार कहानियाँ। एक प्लेट सैलाब है, आ, मैं हार गई, यही सच है, त्रिशंकु, ये सब मन्नू भंडारी की कहानियाँ हैं। 26 नंबर में पूछा गया है कि रंग दे बसंती चोला, रंग दे बसंती चोला नाटक किसका है? तो ये नाटक है भीष्म साहनी का। 27 नंबर में पूछा है कि यह पथबंधु था, ये किसका उपन्यास है? तो यह पथबंधु था उपन्यास लिखा है नरेश मेहता ने। किसने लिखा है? नरेश मेहता ने लिखा है। डूबते मस्तूल, या पथबंधु था, धूमकेतु एक श्रुति, दो एकांत, ये सब क्या है? इनके उपन्यास हैं। 28 नंबर का प्रश्न है आपसे कि नाचो बहुत गोपाल उपन्यास की नायिका कौन है? यह अमृतलाल नागर का उपन्यास है और ये उपन्यास जो है दलित मेहतर समाज पर केंद्रित है। 1978 में लिखा गया है और दलित मेहतर समाज पे केंद्रित है नाचियो बहुत गोपाल, और इसकी जो नायिका है वो निर्गुनिया है। कौन है? निर्गुनिया। 29 नंबर में दिया है कि शेखर एक जीवनी उपन्यास की स्त्री पात्र कौन है? रेखा गौरा नहीं, रेखा गौरा तो नदी के द्वीप की है। अमला रंजना नहीं, ये भी नहीं है। सेल्मा योके, ये तो अपने अपने अजनबी की हैं, ठीक। लेकिन शशि सरस्वती ये शेखर एक जीवनी की हैं। शेखर शशि सरस्वती यही तो है शेखर एक जीवनी में, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 30 नंबर में पूछा गया है कि भारत विभाजन पे आधारित उपन्यास नहीं है। झूठा सच तो झूठा सच तो है ही, यशपाल का उन्नीस सौ अंठावन में लिखे हैं। तमस भी उन्नीस सौ तिहत्तर में भीष्म साहनी ने लिखा है। आधा गांव भी विभाजन पे है। ये तीनों है, पर सीधी सच्ची बातें नहीं है। भगवती चरण वर्मा का उपन्यास है ये, ये विभाजन पे आधारित नहीं है। अब आते हैं हम इकतीस नंबर पे।
इकतीस नंबर का प्रश्न है कि कौन सी रचना दिनकर की नहीं है? आध्यात्म चिंतन, रेणुका, दिल्ली, नीम के पत्ते। तो आध्यात्म चिंतन दिनकर की नहीं है, बाकी दिल्ली दिनकर की है, रेणुका भी है और नीम के पत्ते भी है। बत्तीस नंबर में पूछा गया है कि कौन सी रचना भीष्म साहनी की है? विकल्प में है बुनी हुई रस्सी, तो ये तो भवानी प्रसाद मिश्र का है। कड़िया, हाँ कड़िया जो है ये किसका है? भीष्म साहनी का है। उपन्यास है कड़िया, तमस, झरोखे, देखे ही थे हम लोग अभी पीछे। तो कड़िया किसका है? भीष्म साहनी का उपन्यास है। आ, बहुत रात गई ये नरेंद्र शर्मा का काव्य है। बहुत रात गए नरेंद्र शर्मा का काव्य है। कुछ और कविताएं शमशेर बहादुर सिंह का काव्य है। तैंतीस नंबर में पूछा गया है कि कौन सा उपन्यास भगवती चरण वर्मा का नहीं है? पतन है, चित्रलेखा है, टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं, न आने वाला कल है। तो न आने वाला कल भगवती चरण वर्मा का नहीं है, ये नरेश मेहता का उप-, सॉरी मोहन राकेश का उपन्यास है। न आने वाला कल किसका है? मोहन राकेश ने तो लिखा है अंतराल, न आने वाला कल, ठीक। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बाकी पतन तो सत्ताईस में भगवती चरण वर्मा का है, चौंतीस में चित्रलेखा भी है इन्हीं का, टेढ़े मेढ़े रास्ते भी है छियालीस में इन्हीं का। अगला है हमारा प्रश्न चौंतीस नंबर का, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। एक कथन है, क्या है? देखिए, मार्क्सवाद सिखाता है कि हर चीज़ पे डाउट करो। क्या लिखे हैं कि मार्क्सवाद ये सिखाता है कि हर चीज़ पे डाउट करो। किसका कथन है? रामविलास शर्मा जी का। इन्होंने ही कहा है, रामविलास शर्मा। ए ऑप्शन हमारे बिल्कुल सही है। पैंतीस नंबर का प्रश्न है कि कौन सी कृति इनमें से प्रतिबंधित रही है? भारत भारती, बंदिनी, झांसी की रानी, चिंगारिया। तो चिंगारिया पांडे बेचन शर्मा उग्र का कहानी संग्रह है और ये अंग्रेजों द्वारा क्या किया गया? जब्त कर लिया गया। ये प्रतिबंधित रचना है, 1926 में लिखी गई थी। बाकी भारत भारती नहीं है, 1912 में है मैथिली शरण गुप्त की। झांसी की रानी भी है वृंदावन लाल वर्मा का, ये भी प्रतिबंधित नहीं थी। ठीक, चिंगारी आपका क्या थी? प्रतिबंधित रचना है। इसमें कुल बारह कहानियां संग्रहित हैं। चिंगारिया कहानी संग्रह है, इसमें कितनी कहानियां हैं? बारह कहानियां।
छत्तीस नंबर का प्रश्न है कि लाल पसीना लाल पसीना उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो लाल पसीना उपन्यास 1977 में लिखा गया और इसके लेखक हैं अभिमन्यु अनंत। इसी उपन्यास की अगली कड़ी गांधी जी बोले थे। लाल पसीना उपन्यास की जो अगली कड़ी है वो है गांधी जी बोले थे, ये भी अभिमन्यु अनंत का ही उपन्यास है। इनके और भी उपन्यास हैं, शेफाली, इंसान और मशीन। और अभिमन्यु अनंत मॉरिशस के प्रवासी भारतीय हैं, ये ध्यान देना है। अभिमन्यु अनंत मॉरिशस के प्रवासी भारतीय हैं और अभिमन्यु अनंत को इन्हें मॉरिशस का प्रेमचंद कहा जाता है। सैंतीस नंबर का प्रश्न है कि जगदम्बा बाबू गाँव आ रहे हैं, कहानी संग्रह की लेखिका कौन है? तो बहुत फेमस कहानी है ये, तो चित्रा मुदगल की कहानी है जगदम्बा बाबू गाँव आ रहे हैं। इन्होंने और भी कहानियाँ लिखी हैं, लाक्षागृह है, इस हमाम में, जगदम्बा बाबू गाँव आ रहे हैं, जिनावर, भूख, लपटे, सब इनके क्या है, कहानी संग्रह हैं। अड़तीस नंबर का है कि मैया दास की माड़ी, मैया दास की माड़ी उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो मैया दास की माड़ी उपन्यास भीष्म साहनी का है। ठीक, झरोखे हैं, कुड़िया है, तमस, झरोखे हैं, कड़िया है, तमस है, मैया दास की माड़ी है, कुंतो है और नीलो नीलिमा नीलोफर है, ये सभी इनके उपन्यास हैं। तो आपको कमेंट में बताना है कि भीष्म साहनी का जन्म कब हुआ था, अर्थात उनका डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को बताना है भीष्म साहनी का। चलिए अब आते हैं हम उनतालीस नंबर पे। उनतालीस नंबर का प्रश्न है कि निर्मल वर्मा द्वारा रचित निबंध का संग्रह नहीं है, अर्थात कौन उनका निबंध संग्रह नहीं है? कला का जोखिम, तो कला का जोखिम तो निर्मल वर्मा का ही है भाई। शब्द और स्मृति, ये भी निर्मल वर्मा का ही है। चिंतन मुद्रा नहीं, चिंतन मुद्रा नहीं है, ये विष्णुकांत शास्त्री का निबंध है। किसका है? विष्णुकांत शास्त्री का। ढलान से उतरते हुए, तो ये है आपका निर्मल वर्मा का ही निबंध संग्रह। ठीक, चिंतन मुद्रा विष्णुकांत शास्त्री का हो गया। बाकी कला का जोखिम, शब्द और स्मृति, ढलान से उतरते हुए, ये निर्मल वर्मा के निबंध हैं।
चालीस नंबर का है कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ। ये काव्य है, किसका काव्य है? तो ये रघुवीर सहाय का है। कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ काव्य किसने लिखा है? रघुवीर सहाय ने लिखा है। इनके और भी काव्य संग्रह हैं, जैसे सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, आत्महत्या के विरुद्ध इत्यादि। तो आपको कमेंट में रघुवीर सहाय का डेट ऑफ बर्थ बताना है, ठीक। इनका भी आपको डेट ऑफ बर्थ बताना है कि इनका क्या है, क्योंकि क्रम मिलाने के लिए आता है, तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे हमें। अगला है इकतालीस नंबर का प्रश्न कि रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या है। सूफी काव्यधारा की रचनाएं दी गई हैं। तो सबसे पहले तो मृगावती आ जाएगी कुतुबन की 1503 में, फिर आएगी जायसी की पद्मावत 1540 में, फिर आएगा चित्रावली 1613 में और फिर आएगा इंद्रावती 1744 में। चित्रावली उस्मान की है और इंद्रावती कुतुबन की है। तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। मृगावती सबसे पहले, फिर पद्मावत, फिर चित्रावली, फिर इंद्रावती। बयालीस नंबर में दिया है कि प्रकाशन की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम बताइए। यहाँ पे कुछ उपन्यास दिए गए हैं, तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन सही होगा। सबसे पहले आधा गांव आएगा। आधा गांव का डेट क्या है? उन्नीस सौ छाछठ में है, राही मासूम रजा ने लिखा है। फिर आएगा धरती धरना अपना उन्नीस सौ बहत्तर में जगदीश चंद्र का। फिर आएगा मुर्दा घर उन्नीस सौ चौहत्तर में जगदम्बा प्रसाद दीक्षित का। मुर्दा घर किसका है? जगदम्बा प्रसाद दीक्षित का है उन्नीस सौ चौहत्तर में। फिर है किशनगढ़ का अहेरी उन्नीस सौ इक्यासी में संजीव का। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तिरालीस नंबर पे आते हैं। तिरालीस नंबर में दिया है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का क्रम बताइए। यहाँ भी कुछ उपन्यास दिया गया है, तो यहाँ पे आपका जो सही हो जाएगा बी ऑप्शन होगा, मछली मरी हुई राजकमल चौधरी का है। ये आपका आएगा उन्नीस सौ छाछठ में, तो सबसे पहले ये आ जाएगा। फिर आएगा महाभोज उन्नीस सौ उन्यासी में मन्नू भंडारी का, दूसरे नंबर पे ये आएगा। फिर है पहला गिरमिटिया उन्नीस सौ निन्यानवे में गिरिराज किशोर का, तीसरे नंबर पे ये आ जाएगा। फिर है कितने पाकिस्तान कमलेश्वर का दो हज़ार ईस्वी में। तो मछली मरी हुई सबसे पहले उन्नीस सौ छाछठ में, महाभोज उन्नीस सौ उन्यासी में, पहला गिरमिटिया उन्नीस सौ निन्यानवे में और कितने पाकिस्तान दो हज़ार में।
अगला है प्रश्न चौवालीस नंबर का कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से कहानियों का क्रम बताइए। कुछ कहानियां दी गई हैं यहाँ पे। दुलाई वाली है, ग्राम है, पंच परमेश्वर है, पाजेब है। तो सबसे पहले आएगा 1907 में दुलाई वाली सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। आरंभिक कहानियों में हम इसे पढ़ते हैं। फिर आएगा प्रसाद जी का ग्राम जो 1911 में है। फिर आएगा पंच परमेश्वर प्रेमचंद का जो 1916 में है। और फिर आएगा जैनेन्द्र का पाजेब जो 1942 में है। तो दुलाई वाली सबसे पहले 1907 में, फिर ग्राम 1911 में, फिर पंच परमेश्वर 1916 में, फिर पाजेब 1942 में। डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। 45 नंबर का प्रश्न है कि प्रकाशन की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही क्रम बताइए। जैसे अतीत के चलचित्र है, दस तस्वीरें है, बोलती प्रतिमा है, समय के पांव है। तो सबसे पहले आएगा बोलती प्रतिमा 1937 में श्री राम शर्मा की, ठीक। फिर आएगा महादेवी वर्मा का अतीत के चलचित्र 1941 में। फिर समय के पाव उन्नीस सौ बासठ में माखनलाल चतुर्वेदी का, और फिर आएगा उन्नीस में दस तस्वीरें जगदीश चंद्र माथुर का। तो सबसे पहले बोलती प्रतिमा श्री राम शर्मा का उन्नीस सौ सैंतीस में, फिर अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा का 1941 में, समय के पाव उन्नीस सौ बासठ में माखनलाल चतुर्वेदी का, और दस तस्वीरें उन्नीस में जगदीश चंद्र माथुर का। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर का कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निर्मल वर्मा के निबंधों का सही क्रम बताइए। तो इनका हो जाएगा सी ऑप्शन। सबसे पहले आएगा शब्द और स्मृति। शब्द और स्मृति कब है? उन्नीस सौ छिहत्तर में है। फिर आएगा कला का जोखिम जो कि उन्नीस सौ इक्यासी में है। फिर आएगा ढलान से उतरते हुए उन्नीस सौ पचासी में, फिर शताब्दी के ढलते वर्षों में उन्नीस सौ अंठानवे में। तो निर्मल वर्मा के निबंधों का क्रम आपको याद करना है। शब्द और स्मृति उन्नीस सौ छिहत्तर में, कला का जोखिम उन्नीस सौ इक्यासी में, ढलान से उतरते हुए उन्नीस सौ पचासी में और शताब्दी के ढलते वर्षों में उन्नीस सौ अंठानवे में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है हमारा सैंतालीस नंबर का तो सैंतालीस नंबर चलिए हम लोग देखते हैं। सैंतालीस नंबर में पूछा है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार कुबेरनाथ राय के निबंधों का सही क्रम बताइए। ठीक, तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही हो जाएगा। सबसे पहले रसाखेटक आएगा, फिर विषाद वियोग आएगा, फिर महाकवि की तर्जनी, फिर दृष्टि अभिसार। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक, रस आखेटक 1970 में है, विषाद वियोग 1973 में है और महाकवि की तर्जनी उन्नीस सौ उन्यासी में है तथा दृष्टि अभिसार है उन्नीस सौ चौरासी में। अगला प्रश्न है 48 नंबर का कि निम्न कवियों का काल क्रमानुसार सही क्रम बताइए। देखिए डेट ऑफ बर्थ मैं कहती हूँ ना याद करने के लिए, देखिए यहाँ पे पूछा गया है, तो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा नरेश मेहता। नरेश मेहता का जन्म 1922 में हुआ था, सबसे पहले ये आएंगे। फिर है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना 1927 में इनका हुआ था। फिर है ऋतुराज, इनका 1940 में हुआ था। फिर है मदन कश्यप उन्नीस सौ चौवन में। ठीक, तो सबसे पहले नरेश मेहता, फिर सक्सेना, फिर ऋतुराज 1940 में, फिर मदन कश्यप उन्नीस सौ चौवन में। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उनचास नंबर में प्रकाशन वर्ष के अनुसार निबंधों का सही क्रम बताना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध दिए गए हैं। तो सबसे पहले अशोक के फूल आएगा 1948 में, ठीक। फिर आएगा विचार और वितर्क उन्नीस सौ चौवन में, फिर आएगा कुटज उन्नीस सौ चौंसठ में, फिर आलोक पर्व उन्नीस सौ बहत्तर में। तो बी ऑप्शन हमारा सही है, अशोक के फूल 48 में, विचार और वितर्क उन्नीस सौ चौवन में, कुटज उन्नीस सौ चौंसठ में, आलोक पर्व उन्नीस सौ बहत्तर में। बी ऑप्शन हमारा सही है। पचास नंबर में पूछा है कि प्रकाशक की दृष्टि से निम्न काव्यकृतियों का सही क्रम बताइए। सॉरी, काव्यकृति नहीं है, उपन्यास है, उपन्यासों का क्रम बताना है। तो मैला आंचल है, बलचनमा है, जल टूटता हुआ, बहती गंगा है। तो सबसे पहले आएगा आपका बलचनमा उन्नीस सौ बावन में नागार्जुन का, ठीक। फिर आएगा मैला आंचल उन्नीस सौ चौवन में रेणु का, फिर बहती गंगा उन्नीस सौ बावन में शिव प्रसाद मिश्र रुद्र का, फिर जल टूटता हुआ उन्नीस सौ उनहत्तर में रामदरस मिश्र का। तो बलचनमा बावन में, मैला आंचल चौवन में, बहती गंगा बावन में है और जल टूटता हुआ उन्नीस सौ उनहत्तर में है। बहती गंगा का यहाँ डेट कुछ लग रहा है गलत दिया है या फिर यहाँ मिलान गलत किया है, ठीक।
चलिए इक्यावन नंबर पे आते हैं। इक्यावन नंबर का प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार प्रेमचंद के उपन्यासों का सही क्रम बताइए। तो प्रेमचंद के तो सभी उपन्यासों के डेट बिल्कुल याद करना अनिवार्य ही है और याद भी होता है सभी लोगों को। तो वरदान है, प्रेमाश्रम है, रंगभूमि है, निर्मला है। तो हमारा ए ऑप्शन ही यहाँ पे राइट है। सबसे पहले वरदान है 1921 में, फिर प्रेमाश्रम है 1922 में, फिर रंगभूमि है 1925 में, फिर निर्मला है 1927 में। बावन नंबर पे आते हैं। बावन नंबर में दिया है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित महाकाव्यों का सही अनुक्रम बताइए। ये सारे महाकाव्य दिए हैं आधुनिक काल के, तो इसका क्रम बताना है। तो सारी फेमस रचनाएं हैं, इसका भी डेट बिल्कुल क्लियर ही रहता है। तो सबसे पहले आपकी प्रिय प्रवास आएगी 1914 में, फिर साकेत आएगा 1931 में, फिर कामायनी 1935 में और उर्वशी सबसे लास्ट में 1961 में। ठीक, प्रिय प्रवास हरिऔध का, साकेत गुप्त जी का, कामायनी प्रसाद जी का, उर्वशी दिनकर का। अगला है प्रश्न हमारा तिरपन नंबर का। तिरपन नंबर में दिया है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार आत्मकथाओं का सही क्रम बताइए। ये सारी आत्मकथाएं दी गई हैं। तो यहाँ पे तो सबसे पहले हम देखेंगे अर्धकथानक, केवल एक ही ऑप्शन में है सबसे पहले दिया गया, और ये हिंदी की पहली आत्मकथा है। तो ऐसे भी डेट नहीं भी याद रहेगा आपको, तो सबसे पहले हम इसी को लगाएंगे कि अर्धकथानक आएगी सबसे पहले। ठीक, अर्धकथानक का डेट है 1641 में है, बनारसी दास जैन का है। फिर आएगा टुकड़े टुकड़े दास्ता 1986 में अमृतलाल नागर का। फिर आज के अतीत 2003 में भीष्म साहनी का, और मुड़ मुड़ के देखता हूँ ये है राजेंद्र यादव का 2001 में। ठीक, चलिए चौवन नंबर पे आते हैं। चौवन नंबर में प्रकाशन वर्ष के अनुसार लल्लू लाल की कृतियों का क्रम बताना है। सिंहासन बत्तीसी, शकुंतला नाटक, सभा विलास, लाल चंद्रिका। तो सबसे पहले आएगी सिंहासन बत्तीसी 1801 में, फिर आएगा शकुंतला नाटक 1810 में, फिर सभा विलास 1815 में और लाल चंद्रिका 1818 में। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा।
पचपन नंबर में दिया है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार नंद दुलारे वाजपेयी के निम्नलिखित आलोचना ग्रंथों का सही क्रम बताइए। तो यहाँ पे भी ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। सबसे पहले आएगा हिंदी साहित्य की बीसवीं शताब्दी, 1942 में लिखा है इन्होंने। फिर आएगा आधुनिक साहित्य नंदुलारे वाजपेयी का ही है, 1950 में लिखा है। फिर रस सिद्धांत है 1977 में, और फिर रीति और शैली है उन्नीस सौ उन्यासी में। तो सबसे पहले हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी अड़तालीस बयालीस में, फिर आधुनिक साहित्य पचास में, रस सिद्धांत सतहत्तर में और रीति और शैली उन्यासी में। ये ऑप्शन हमारा सही है। छप्पन नंबर में तर्क और स्थापना दिया है। स्थापना दिया है कि मानववाद नास्तिक दर्शन है और मानवतावाद आस्तिक दर्शन, तो बिल्कुल सही है। फिर तर्क दिया है कि मानवतावाद मूलतः निर्गुण निराकार का प्रतिपादन करता है, तो नहीं, ये गलत है। तो यहाँ पे स्थापना सही दी गई है और तर्क क्या है, गलत दिया गया है। जो मानवतावाद है वो केवल निर्गुण नहीं, निर्गुण और सगुण दोनों का प्रतिपादन करता है। चलिए संतावन नंबर में स्थापना दी गई है कि हिंदी कवि आचार्यों की मौलिक देन है रस रीति की स्थापना, तो बिल्कुल सही है। तर्क दिया गया है कि हिंदी रीति काव्य में रस से ज़्यादा रीति को महत्व दिया गया है, तो ये गलत है। ठीक, रस को ज़्यादा महत्व दिया गया है, रीति को कम दिया गया है, तो यहाँ पे उल्टा बोला है कि रीति को ज़्यादा महत्व दे दिया गया है, ये गलत है। तो स्थापना यहाँ पे भी सही है और तर्क क्या है, गलत है। अंठावन नंबर में दिया गया है स्थापना कि काव्य का सर्वप्रमुख हेतु है व्युत्पत्ति, नहीं गलत है। और तर्क दिया गया है कि व्युत्पत्ति नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा की उपज होती है, ये भी गलत है। यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों गलत दिया गया है। काव्य हेतु तीन प्रकार के होते हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। और इन तीनों में सबसे प्रमुख अगर आप पूछेंगे तो प्रतिभा है, और यहाँ पे व्युत्पत्ति को बताया गया है स्थापना में, इसीलिए गलत हो जा रहा है। ठीक, और प्रतिभा को ही भट्ट लोल्लट ने नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा प्रज्ञा कहा है, भट्ट तौत ने कहा है, यहाँ पे लोल्लट दे दिया गया है।
तो यहाँ पे व्युत्पत्ति को बताया गया है कि कहा गया है गलत है ये भी, तो इसीलिए यहाँ पे स्थापना और तर्क क्या है, दोनों गलत है। उनसठ नंबर पे आते हैं। उनसठ नंबर में स्थापना दिया गया है कि काव्य के अपरिहार्य तत्व हैं शब्द, अर्थ, कल्पना, भाव और विचार। बिल्कुल सही है। और तर्क दिया गया है कि इनमें से कई तत्व जोड़े या छोड़े जा सकते हैं, अतः इनमें अपरिहार्य कोई नहीं है। तो बिल्कुल ये भी सही दिया गया है। ठीक, दोनों सही है यहाँ पे स्थापना और तर्क। साठ नंबर का प्रश्न है। साठ नंबर में स्थापना दी गई है कि भाषा अर्थ को उन्मीलित करती है, न कि अर्थ की सृष्टि करती है। बिल्कुल सही है। तर्क दिया गया है कि यह देरिदा का मत है, वह पाठ पर जोर देता है, लेखन पर नहीं। तो ये भी सही है। ठीक, यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही दिया गया है। जॉक देरिदा विखंडन या विरचना के प्रवर्तक हैं। इनके अनुसार भाषा अर्थ को उत्पन्न करती है, न कि उसकी सृष्टि। और देरिदा पाठ को प्रमुख मानता है, लेखक को नहीं। इकसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि शुक्ल के अनुसार लोक मंगल के विधायक भाव हैं करुणा और क्रोध। बिल्कुल स्थापना सही दी गई है। और तर्क दिया गया है कि महर्षि वाल्मीकि के काव्योद्रेक के ये ही दोनों हेतु थे। शुक्ल जी ने क्रोध की जगह प्रेम को रख दिया, तो ये गलत है भाई। तर्क बिल्कुल गलत दिया गया है, पर स्थापना हमारी सही है। बासठ नंबर में आते हैं। बासठ नंबर में आपका दिया हुआ है, क्या दिया है बासठ में? तो बासठ नंबर में दिया है कि स्थापना कि लय शब्द मात्र से ही नहीं, अर्थ भाव विचार सब में होती है। ठीक, बिल्कुल सही है। और तर्क दिया गया है कि शब्द अर्थ अन्योन्याश्रित होते हैं, शब्द श्रव्य होते हैं और अर्थ बुद्धि ग्राह्य, दोनों के अनुपात से ही श्रेष्ठ साहित्य का सृजन होता है। तो ये भी सही है। यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही दिया गया है। तिरसठ नंबर का प्रश्न है। तिरसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि ग्लानि से दुबला होने में देर लगती है और पानीदार ही दुबला होता है। तो सही है। तर्क दिया गया है कि दुबला होना आदमी की निर्बलता की निशानी है, तो ये गलत दिया गया है। ठीक, ग्लानि व्यक्ति को आंतरिक असहजता प्रदान करती है और व्यक्ति पश्चाताप की अग्नि में जलता रहता है, और यह स्थिति पानीदार इज्जतदार लोगों के साथ ज़्यादा होती है। तो स्थापना सही है और तर्क क्या है, गलत है।
चौसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि काव्य का विषय सदा विशेष होता है, सामान्य नहीं। वह व्यक्ति सामने लाता है, जाति नहीं। तो बिल्कुल सही है कि काव्य का जो विषय होता है सदा विशेष होता है, सामान्य नहीं होता है, और वो व्यक्ति को सामने लाता है, काव्य जाति को सामने नहीं लाता है। तो बिल्कुल सही है। और तर्क दिया हुआ है, क्या दिया है कि काव्य की संरचना सदैव जाति पर आश्रित होकर व्यक्ति केंद्रित हो जाती है, तो ये गलत दिया गया है। ठीक, तो हमारा क्या है, स्थापना सही है और तर्क गलत है। पैंसठ नंबर में स्थापना दी गई है कि साहसपूर्ण आनंद की उमंग का नाम उत्साह है। बिल्कुल सही दिया गया है। और तर्क है कि साहस के बिना वीर कर्म का संपादन नहीं होता, अतः आनंद भी प्राप्त नहीं होता। बिल्कुल सही है, स्थापना और तर्क यहाँ पे दोनों सही है। आनंद हमें तभी प्राप्त होता है जब हम संवेदनात्मक रूप से पूर्णतः किसी कार्य या कृति क्रिया प्रतिक्रिया में संलग्न होते हैं। अब आते हैं छाछठ नंबर में। छाछठ नंबर में दिया है कि कहानियों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो कहानी है एक और जिंदगी, मोहन राकेश की है। सर्पदंश कहानी रामदरस मिश्र की है। शरणागत कहानी वृंदावन लाल वर्मा की है। और विपात्र कहानी मुक्ति बोध की है। तो ए का सेकेंड, ए का सेकेंड ए ऑप्शन में दिया है, ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए अगला है सड़सठ नंबर का। सड़सठ नंबर में पंक्ति दी गई है, इसमें छंद बताना है कि किस पंक्ति में कौन सा छंद है। तो जब मैं था तब हरि नहीं, इसमें कौन सा छंद है? इसमें दोहा छंद है। दोहा में तेरह ग्यारह पे यति होता है, पहले चरण में तेरह और दूसरे में ग्यारह मात्राएं होती हैं। फिर बी वाला दिया, ये पंक्ति और बी वाला दिया गया है कि राम के रूप निहारत जानकी कंगन के नग की परछाई, इसमें क्या है? सवैया है। फिर तीसरा है कि जानत है वह सिरजनहारा, जो कुछ है मन मरम हमारा, इसमें कौन सा छंद है? चौपाई छंद है। चौपाई छंद में प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। फिर डी वाला दिया गया है कि अधर लगे हैं आनी करी के प्राण प्राण चाहत चलन ये संदेशो लो सुजान करे, इसमें कौन सा छंद है? कवित छंद है। इकतीस वर्णों का ये छंद होता है कवित। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
अड़सठ नंबर में दिया है कि निम्नलिखित कृतियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। एसे इन क्रिटिसिज्म है, किसकी है? तो एसे इन क्रिटिसिज्म है मैथ्यू अर्नोल्ड की। ठीक। एस्थेटिका किसकी है? क्रोचे की है। फिलॉसफी ऑफ रिटोरिक किसकी है? रिचर्ड्स की है philosophy of rhetoric. A history of modern criticism किसका है? रेन वेलेक की है। ठीक, तो essay on criticism Matthew Arnold का है, एस्थेटिका क्रोचे का है, फिलॉसफी ऑफ रिटोरिक रिचर्ड्स का है और a history of modern criticism René Wellek का है। तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उनहत्तर नंबर में दिया गया है कि निम्न आलोचना ग्रंथों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। श्रृंगार प्रकाश, श्रृंगार प्रकाश जो है वो भोजराज की रचना है। व्यक्ति विवेक महिम भट्ट की है। चित्र मीमांसा अप्पय दीक्षित की है और रसमंजरी भानु दत्त की है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है? ए ऑप्शन। ठीक, ए का थ्री, बी का फर्स्ट। चलिए आगे आते हैं। सत्तर नंबर का प्रश्न है कि निम्न संप्रदायों को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। तो राधा वल्लभ संप्रदाय का कवि कौन है? राधा वल्लभ संप्रदाय के कवि बिहारी हैं। खालसा संप्रदाय के कौन हैं? गुरु गोविंद सिंह हैं। सूफी संप्रदाय के, तो सूफी संप्रदाय के हैं शेख फरीद और प्रणामी संप्रदाय के प्राणनाथ हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। राधा वल्लभ के बिहारी, खालसा के गुरु गोविंद सिंह, सूफी के शेख फरीद और प्रणामी के प्राणनाथ। इकहत्तर नंबर का दिया है कि निम्नलिखित हिंदी सेवियों को उनके मूल स्थान से सुमेलित कीजिए। जैसे ग्रियर्सन है, जिन्होंने सच्चे रूप में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ लिखा, तो ग्रियर्सन कहाँ के रहने वाले थे? तो ग्रियर्सन आयरलैंड के रहने वाले थे। कहाँ के? आयरलैंड के, ये ध्यान देना है। फिर है फ्रेडरिक पिंकाट, ये इंग्लैंड के रहने वाले थे। फिर है वरानिकोव, ये रूस के रहने वाले थे। फिर है अभिमन्यु अनंत, ये मॉरिशस के रहने वाले थे। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है हमारा। ग्रियर्सन आयरलैंड के, पिंकाट इंग्लैंड के, वरानिकोव रूस के, अभिमन्यु अनंत मॉरिशस के।
अब आते हैं बहत्तर नंबर पे। बहत्तर नंबर में दिया है कि निम्नलिखित पुरस्कारों को उनके पुरस्कृत साहित्यकारों से सुमेलित कीजिए। तो क्या दिया है कि प्रथम देव पुरस्कार, प्रथम देव पुरस्कार किसे मिला था? दुलारे लाल भार्गव को मिला था। ठीक, मंगला प्रसाद पारितोषिक कामायनी पे प्रसाद जी को मिला है। प्रथम भारत भारती पुरस्कार महादेवी वर्मा को मिला है। व्यास सम्मान 2011 में रामदरस मिश्र को मिला था आम के पत्ते पे। और हिंदी में प्रथम ज्ञानपीठ मिला था सुमित्रा नंदन पंत को और साहित्य अकादमी 2007 में अमरकांत को मिला था। ठीक, तीसरे तिहत्तर नंबर में दिया है कि रचनाओं को उनके दोहरे शीर्षकों के सुमेलित कीजिए। जैसे तीसरी कसम कहानी है, इसका भी कोई दूसरा नाम है। बिगड़े का सुधार, इसका भी कोई दूसरा नाम है। रानी केतकी की कहानी का भी है, ठेठ हिंदी का ठाट का भी है। तो तीसरी कसम कहानी का दूसरा नाम क्या है? मारे गए गुलफाम। तीसरी कसम उर्फ मारे गए गुलफाम रेणु की कहानी है। बिगड़े का सुधार, इसका दूसरा नाम है बिगड़े का सुधार या सती सुख देवी। रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम है उदय भानचरित और ठेठ हिंदी का ठाट का दूसरा नाम है देवबाला। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है? सी ऑप्शन हमारा सही हो गया। चलिए चौहत्तर नंबर में आते हैं। चौहत्तर नंबर में भी मिलान करना है। मिलान करना है कि मतीराम कहाँ के शासक थे? तो मतीराम बूंदी राजा भाव सिंह के साथ, मतलब कि उनके यहाँ आश्रित थे। किस शासक के यहाँ आश्रित थे मतीराम? तो बूंदी राजा भाव सिंह के। पद्माकर के शासक के आश्रित थे? तो पद्माकर थे नागपुर महाराज रघुनाथ राव अप्पा। रत्नाकर किसके थे और भिखाई दास किसके थे? तो भिखाई दास तो आपके हिंदूपति सिंह के थे। तो बचे आपके रत्नाकर। तो रत्नाकर थे अयोध्या नरेश प्रताप सिंह के। ये भी ध्यान देना, ये उद्धव शतक वाले रत्नाकर हैं। तो उद्धव शतक वाले रत्नाकर भी अयोध्या नरेश प्रताप सिंह के आश्रित थे। यहाँ पे ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब है अंतिम प्रश्न इस पेपर का पचहत्तर नंबर का। सूची एक में पंक्ति दी गई है, सूची दो में रचनाएं दी गई हैं। तो मिलाना है कि कौन सी पंक्ति किस रचना से है। पहली पंक्ति है कि अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, तो ये मुक्तिबोध की पंक्ति है अंधेरे में से। फिर है कि हंस पड़ा गगन वह शून्य लोक, ये किससे है? तो ये जो पंक्ति है ये है कामायनी से। हंस पड़ा गगन वह शून्य लोक, ये प्रसाद जी की पंक्ति है कामायनी से।
फिर है तीसरा, स्थिर समर्पण है हमारा, ये अज्ञेय की पंक्ति है नदी के द्वीप से, स्थिर समर्पण है हमारा। फिर है चौथी पंक्ति कि अपने आप आप अपने से उगामय, ये कुकुरमुत्ता से है निराला की। तो अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, अंधेरे में से है। हंस पड़ा गगन वह शून्य लोक कामायनी से है। स्थिर समर्पण है हमारा नदी के द्वीप से है। अपने आप उगामय कुकुरमुत्ता से है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा और ये पेपर यहीं पे समाप्त होता है। एक और नई पंक्ति दी गई है कि कृत्य कृत्य हुआ मैं तात पधारे आप, ये भी अज्ञेय की है असाध्य वीणा से। ठीक, तो हमारा ये पेपर यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं कि क्लास आप सभी को अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा और जो चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको और मिलती रहें। आप सभी ने इस क्लास को पूरा देखा, उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर हम मिलेंगे कल दूसरी क्लास में। आज के लिए इतना ही।